मैं दीवानी हो।
तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दीवानी सीरियल के today episode में क्या हुआ सारा कुछ बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सारे टीवी शो रिलेटेड update आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज के एपिसोड में जब पार्थ मीरा के घर जाता है तब मीरा की मां गुस्सा होने लगती हैं। फिर पार्थ मीरा के माता पिता के पैर छूकर आशीर्वाद लेता है और फिर हमारी प्यारी मीरा की एंट्री होती है। फिर वो पार्थ को देखकर बहुत खुश हो जाती है क्योंकि उसे लग रहा है कि उसकी शादी पार्थ से हो रही है, बट उसे नहीं पाता कि उसकी शादी गर्भ से हो रही है, क्योंकि सगुण के रस्म में गर्भ किसी जरूरी काम के कारण नहीं आ पाता है। और फिर मीरा और पार्थ गार्डन में मिलते हैं और तब पार्थ मीरा को गर्भ का दिया हुआ गिफ्ट देता है, जिसे मीरा की मां देख लेती है और वह कहने लगते हैं कि यह पार्थ मेरी मीरा का पीछा क्यों नहीं छोड़ रहा है। तभी उसी टाइम गर्भ का कॉल आता है और वह बताता है कि कोई जरूरी काम के कारण वह सगुन की रस्म में शामिल नहीं हो पाया, इसलिए आप लोग नाराज तो नहीं हो। फिर मीरा की मां कहते हैं कि हम समझ सकते हैं कि कोई जरूरी काम ही होगा, इसलिए आप रस्म में शामिल नहीं हो सके। फिर सभी लोग घर जाते हैं और फिर पार्थ की दादी पार्थ से पूछती हैं वो कैसी लग रही थी। तभी पार्थ कंफ्यूज हो जाता है और कहता है, कौन दादी? फिर दादी कहती हैं वह जिसकी रस्म हुई थी। पार्थ कहने लगा, मुझे क्या करना, कैसी लगती है? फिर बता दी यहां पर कंफ्यूज हो गई। फिर दादी कहती है कि शादी तेरी हो रही है, देखेगा कौन? और फिर पार्थ कहता है, अरे मेरी नहीं, गर्व की शादी हो रही है मीरा के साथ। पर यह सब जानने के बाद दादी बोलती है, यह सब के बारे में मीरा जानती है क्या? फिर पार्थ कहता है, वह कोई बच्ची नहीं, वह भी जानती होगी। और तब दादी मीरा को कॉल लगाती है, परंतु मीरा पार्थ के ख्यालों में बिजी दादी का फोन नहीं उठाती। फिर एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। कल के एपिसोड में जब मीरा दादी का कॉल देखेगी और जब गर्भ की शादी का राज खुलेगा तो देखने में बहुत ही मजा आने वाला है। दोस्तों, अगले क्या-क्या राज खुलेंगे जानने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद। जय हिंद।